Hello guys, welcome back to my video. मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। तो आइए हम आपको एक पौधे की तरफ़ ले चल रहे हैं, जो आप इस पौधे को देख सकते हो। ये पौधे आपको बिल्कुल एकदम बैर के कांटे की तरह हैं। ये देखिए हमारे पौधे बैर के, बैर है। ये पौधे बहुत ही इसमें कटीले होते हैं, इनके पत्तियाँ बहुत सुंदर सुंदर होते हैं। ये पत्ते बहुत ही काम में आते हैं। ये पत्ते जब यदि आपकी आँखों में गुहौड़ी हो या आपकी आँखों में घाव हो, निकल आए हो तो उसको आपको किस तरह से ठीक करना है? तो इस पत्ते को, ये पत्ते जो आप देख रहे हो, मैंने तोड़कर आपको दिखा रही हूँ। इस पत्ते को आप तीन पत्ते से कितने सारे लाभ पाओगे तो मैं आपको दिखा रही हूँ दोस्तों, क्योंकि ये देखिए हमारे तीन पत्ते तोड़े हैं। इस तीन पत्ते से आप बहुत सारे बीमारियों को दूर कर सकते हो और ये पौधे आप घर पे नहीं लगा पाओगे तो गमले में अवश्य लगाएँ, क्योंकि इनका पौधा बहुत ही बड़े होते हैं और ये पौधे बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने से। इनका फल खाने में बहुत मीठा लगता है। इनमें एक बीज होते हैं, वो बीज बहुत ही सुंदर होते हैं और बढ़िया होते हैं। इस बीज से भी आपको बहुत सारे लाभ मिलेंगे। इनके बीज से, इनके फूल से बहुत सारे लाभ मिलेंगे। इनके पत्ते से बहुत सारे लाभ मिलेंगे आपको। ये बैर का कांटा है, ये बैर का पेड़ है। देखिए आप इस तरह से इस बैर को देख सकते हो दोस्तों, एकदम अच्छी तरह से देखिए कि किस तरह से हिल रहे हैं। और इस पत्ते से आपको क्या होगा तो मैं आपको दिखाने जा रही हूँ। ये पत्ते यदि आपकी आँखों में गहरी घाव हो या बहुत ज़्यादा ही, बहुत ही बड़े घाव हो चुके हैं तो इस पत्ते से आप अपने उस घाव को इस पत्ते की मदद से आप ठीक कर सकते हो। इस पत्ते, ये बैर के पत्ते जो हैं, आप तीन पत्ते इनका बहुत ही काम का पत्ता है। इस तीन पत्ते को आपको क्या करना है, यदि आपके आँखें के नीचे गुहौड़ी हो गया हो या आपके आँखों में घाव हो गया हो तो उसको आप किस तरह से ठीक करोगे? तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये देखिए मैंने तीन पत्ते ले लिए हैं और इसको तीन पत्ते को आप मोड़ लीजिए और तीनों पत्तों को मोड़कर आप इसको बिल्कुल एकदम इस तरह से सजाकर इसको मोड़ लेना है। आप इस तरह से मोड़ लीजिए और इसको झाड़ू का टिनका जो हम लोग बोलते हैं, वो झाड़ू के टिनके से आप झाड़ू के टिनके से आप उस, इस पत्ते को आप आग के ऊपर सटाइए और सटाने के बाद आप उसमें आपको क्या बोलना है कि जैसे जैसे पत्ता सूखे वैसे वैसे मेरा घाव सूखे। तो ये आपको टोटका है, बैर के पत्ते की टोटका है। तो आप इस बैर के पत्ते का टोटका उस तरह से बोलिए और बोलने के बाद आप इस पत्ते को आप दरवाज़ा ठीक आपके जो मेन गेट का दरवाज़ा है उसके सामने आप इसको खोस दीजिए कांटे को अपने झाड़ू का टिनका में घुसा कर उसको खोसने से क्या होता होगा कि आप जो आपके अंदर प्रवेश कर रहे हों, उनका दिव्य दृष्टि जो भी जैसा नज़र से घुस रहे हैं, वो इनके पत्ते पर नज़र पड़ेंगे तो आपका गुहौड़ी बिल्कुल ठीक हो जाएँगे। और यदि आप मेडिसिन लेते हो, अगर आप मार्केट से दवा खरीद कर खाते हो तो उस दवा को बिल्कुल ना ले, क्योंकि दवा खाने से आपको गुहौड़ी बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी और वो बढ़ जाएँगे और बहुत बड़ा जख्म तैयार हो जाएगी। तो इन तीन पत्तों का आपका बहुत ही महत्व है। इन गुहौड़ी को उनसे जुड़े रिलेटिव है और उनसे जुड़े बहुत सारे इनका पत्ते में फ़ायदेमंद चीज़ है। और ये यदि कांटा इनके गड़ जाते हैं तो वो कांटा जल्द नहीं निकलती है, क्योंकि इनका कांटा बहुत ही टेढ़ा होता है और ये कांटा घुसने के बाद बहुत ही दर्द होती है, महसूस होती है। इसलिए आपको कांटा निकालना भी हो तो आप किस तरह से निकालेगा, तो मैंने भी आपको उस वीडियो में आपको दिखाऊँगी कि आपको कांटा किस तरह से निकालना है आपको कांटे को। तो मैंने इस तरह से आपको दिखाया है दोस्तों, आप देख सकते हो बैर के कांटे को, बैर के पत्ते से आपको कैसे ठीक करना है। आपको गुहौड़ी घर, आपके आँखों का इलाज खुद बाई खुद हो जाएगी घर पे, आपको कहीं भाग दौड़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप मेडिसिन आपको मार्केट से भी नहीं सूट करेगी, क्योंकि सरल उपाय यही है बैर का आँख के गुहौड़ी यदि हो जाते हैं तो सरल उपाय यही है कि आप इससे ठीक कर सकते हो, क्योंकि ठीक करने का उपाय एक ही है कि बैर के पत्ते से ही गुहौड़ी बिल्कुल ठीक हो जाती है। यदि और कहीं भी घाव हो गई हो तो इस पत्ते से बिल्कुल भी ना ठीक होती है, क्योंकि आँख का गुहौड़ी ही ठीक होगी इस पत्ते से। तो आप इस पौधे को घर पे अवश्य लगाएं और आप इस पौधे को बड़ा नहीं चाहते हो दोस्तों तो आप इस पत, इस पौधे को गमले में लगाइए, गमले तक ही सीमित रहेगी, क्योंकि इनका पेड़ बहुत ही बड़ा होता है और बहुत ही बड़ा कांटे और लच्छादार पौधा होता है। इसलिए इनका पौधा आप घर पे गमले में लगाएं, क्योंकि ये मददगार पौधा है, ज़रूरतमंद पौधा है।
इस पत्ते से आपको बहुत फ़ायदे हैं और बहुत ही लाभ मिलेंगे। इनके दतवन भी बनते हैं। इनका दतवन से मुँह धोने से आपको एकदम ब्रश से ज़्यादा फ्रेश लगती है मुँह धोने से, इस कांटे की दतुन धोने से। तो आप इस पौधे को घर पे लगाइए और इनके बहुत सारे फ़ायदे पाइए। और मेरे यदि मेरे चैनल पर नए हो तो उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन बटन को अवश्य दबाएँ। Bye bye.